प्रणाम बच्चों, आज की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। बच्चों, जब हमने ये पुस्तक आरंभ करी थी तो हमने शब्दों के बारे में पढ़ा था। हमने पढ़ा था कि कुछ शब्द होते हैं जो लिंग वचन कारक के कारण बदलते हैं और कुछ शब्द होते हैं जिनके अंदर कोई परिवर्तन नहीं आता। ऐसे शब्दों को क्या कहते हैं बच्चों? अविकारी शब्द। ऐसे शब्द जिनमें लिंग वचन कारक के कारण कोई परिवर्तन नहीं होता है, उन्हें अव्यय या अविकारी शब्द कहते हैं। इनके अंदर कोई विकार उत्पन्न नहीं होता, कोई बदलाव नहीं आता। कौन से शब्द होते हैं बच्चों ये? क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक या योजक और विस्मयादि बोधक। सबसे पहले बात करते हैं क्रिया विशेषण शब्दों की। बच्चों, यदि बात करते हैं क्रिया की, तो चल एक क्रिया है। बच्चा चल रहा है, माँ चल रही है, लेकिन यदि हम ये बता दें कि चल क्रिया कैसे हो रही है, जैसे बच्चा धीरे धीरे चल रहा है, यहाँ धीरे धीरे हमें चल इस क्रिया की विशेषता बता रहा है। तो धीरे धीरे शब्द क्या हुआ? धीरे धीरे हुआ क्रिया विशेषण शब्द। तो यदि इस पर आधारित हम इसकी परिभाषा बनाते हैं तो वह क्या बनती है? जो शब्द क्रिया की विशेषता बताते हैं उन्हें क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे सुंदर लिखना, तेज दौड़ना, मीठा गाना आदि। उदाहरण भी देखिए, माँ यह गिफ्ट कितना सुंदर है, माँ मैं थोड़ा वीडियो गेम खेल लूं। बच्चों, क्रिया विशेषण के आगे कुछ भेद होते हैं। कालवाचक, कालवाचक क्रिया विशेषण क्या बताते हैं? काल, समय। रीतिवाचक जो बताते हैं किस प्रकार क्रिया हो रही है। स्थानवाचक, स्थान, क्रिया कहाँ हो रही है। और परिमाणवाचक, क्रिया का परिमाण क्या है। कालवाचक क्रिया विशेषण, वह प्रतिदिन व्यायाम करता है, बच्चे दिन भर शैतानी करते हैं। तो जहां पर हम प्रतिदिन, दिन भर, रोज, अभी, रात भर, कल आदि शब्दों का प्रयोग करते हैं, वह कालवाचक क्रिया विशेषण कहलाते हैं। कोमल अचानक छत से गिर पड़ी, चौंक कर क्यों उठकर बैठ गए।
तो बच्चों, जहां जिन शब्दों में, जिन वाक्यों में हम अचानक, चौंक कर, अवश्य, गलत, एकाएक, झट, बिल्कुल इत्यादि शब्दों का प्रयोग करते हैं, वह हो जाते हैं रीतिवाचक क्रिया विशेषण। किस प्रकार क्रिया की जा रही है। स्थानवाचक क्रिया विशेषण, लखनऊ में यहाँ चिड़ियाघर है, ताजमहल वहां आगरा में है। तो इधर उधर, यहाँ वहाँ, दाएं बाएं, आर पार, आस पास, ऊपर नीचे, यह शब्द क्या बताते हैं? किस जगह पे क्रिया हो रही है। स्थानवाचक क्रिया विशेषण। परिमाणवाचक क्रिया विशेषण जैसे इतना, जितना, खूब, अधिक, कम, थोड़ा आदि परिणाम बताते हैं। मैंने अपने पूरे कपड़े रख लिए हैं। इतना मत चलो कि थक जाओ। तो कितना मत चलो, इतना मत चलो। तो बच्चों, यह थे परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। अब आपकी पुस्तक में एक तालिका दी है जिसमें क्रिया विशेषण शब्दों की सूची है। अपने मित्रों के साथ बैठ के इसे ध्यानपूर्वक पढ़िए। अब चलिए बात करते हैं संबंध बोधक की। संज्ञा या सर्वनाम का वाक्य में किसी दूसरे शब्द के साथ संबंध का बोध कराने वाले शब्दों को संबंध सूचक अव्यय कहते हैं या संबंध बोधक कहते हैं। निखिल मिशनरी के विद्यालय में पढ़ता है। डरावनी फिल्म देखकर मोहन डर के मारे कांप गया। के के मारे, यह सब क्या है? यह सब संबंध दिखाते हैं। यह सब संबंध बोधक शब्द हैं। अब क्रिया की ही तरह इनके भी आगे भेद हैं। कालवाचक के पहले से पीछे, के आगे, के पश्चात। दिशावाचक के आसपास, की ओर, के पार, के सामने, की तरफ आदि। समतावाचक के समान, के योग्य, के तुल्य, की भांति, के अनुरूप आदि। स्थानवाचक के सामने, के निकट, के यहाँ, के बाहर, के भीतर, से दूर आदि। विषयवाचक के विषय, के भरोसे, के नाम। साधनवाचक के द्वारा, के माध्यम, के हाथ, के सहारे, के जरिए आदि। विरुद्धवाचक, आप विरुद्ध भी हो सकते हैं किसी के, जैसे के प्रतिकूल, के उल्टे, के खिलाफ, के विरुद्ध, के विपरीत, किसी के साथ भी हो सकते हैं। संगवाचक के संग, के साथ, के सहचर, के समेत आदि। तो यह थे बच्चों संबंध बोधक शब्द। आइए बात करते हैं योजक या समुच्चय बोधक शब्दों की। तो जो शब्दों शब्दों, वाक्यों या वाक्यांशों को जोड़ने का कार्य करते हैं उन्हें समुच्चय बोधक या योजक शब्द कहते हैं। इनके समानाधिकरण या सजातयी योजक शब्द होते हैं और विजातीय या व्याधिकरण संयोजक शब्द होते हैं।
बच्चों, इनमें क्या फर्क है, वह फर्क हम समझेंगे इस तालिका के आधार पर। चलिए पढ़ते हैं। दो समान शब्दों तथा वाक्यों को जोड़ना और एव। बेटा और सविता विद्यालय जाएंगी। विभाजन करना या अथवा। इस छुट्टी या तो मैं स्विमिंग सीखूंगी या कथक। विरोध प्रकट करना, किंतु, परंतु, बल्कि। चलो घर चलें किंतु मैं पढ़ रही हूँ। परिणाम प्रकट करना, इसलिए, अन्यथा, फलतः, परिणाम स्वरूप। इसलिए मैं कह रही थी कि मेहनत से पढ़ाई करो। प्रधान और आश्रित वाक्यों को जोड़ना, यदि तो। यदि मैंने परिश्रम किया होता तो आज नौकरी लग जाती। शर्त या संकेत प्रकट करना, यद्यपि, तथापि, फिर भी। यद्यपि मैं डॉक्टर के सामने से गुजरा परंतु दवाइयां लाना भूल गया। मुख्य वाक्यांश का अर्थ प्रकट करना, अर्थात यदि मानो, अवश्यंभावी अर्थात अवश्य होना। मुख्य वाक्यांश का उद्देश्य प्रकट करना, ताकि, इसलिए, जिससे। स्वच्छ रहो जिससे स्वस्थ हो सको। अब बच्चों अंत में बात करते हैं विस्मय आदि बोधक शब्दों की। विस्मय आदि बोधक शब्द प्रायः किस लिए प्रयोग होते हैं? विस्मय जैसे भावों को व्यक्त करने के लिए। विस्मित हो जाना, बहुत खुश हो जाना, बहुत दुखी हो जाना। तो इसमें कैसे शब्द होते हैं? इसमें शब्द होते हैं अरे, क्या, अहो, हे, सच, आह, उफ, वाह, धन्य। पूरी सूची दी गई है आपकी पुस्तक में और इनके उदाहरण भी दिए गए हैं कि आप किस भावना में कैसे विस्मय आदि बोधक शब्दों का प्रयोग करते हैं। चलिए अपने मित्रों के साथ इसे तुरंत पढ़ डालिए और अभ्यास अवश्य कीजिएगा। आज की कक्षा में हमारे साथ आने के लिए धन्यवाद।